Hey guys, welcome to success Dilip, मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों एक बहुत अच्छी अच्छी गुड न्यूज़ है आप सभी कैंडिडेट के लिए। Ordnance Factory की तरफ से बिल्कुल एक नई वैकेंसी रिलीज कर दी गई है, बिल्कुल फ्रेश वैकेंसीज है सरकारी नौकरी की फॉर आईटीआई स्टूडेंट के लिए। वैकेंसी निकाली गई है Ordnance Factory Khamaria की तरफ से। गाइस मैंने कल इसी टाइम शाम को एक वीडियो अपलोड कर दी, करी थी Ordnance Factory की अपकमिंग रिक्रूटमेंट के बारे में, यानी कि Ordnance Factory बहुत अच्छी खासी वैकेंसीज निकालने वाली है। उसकी सिलेबस, एग्जाम पैटर्न, कैसे तैयारी करनी है, इसकी तैयारी शुरू कर दो क्योंकि बहुत बड़ी बड़ी भर्ती आने वाली है Ordnance Factory की तरफ से। फाइनली गाइस कल ही वीडियो बनाई है और आज एक न्यू नोटिफिकेशन रिलीज हो चुकी है Ordnance Factory Khamaria की तरफ से। मैं बता चुका हूँ बयालीस फैक्ट्री है Ordnance Factory में, अलग अलग इसके फैक्ट्रीज है, अलग अलग एमुनेशन डिपार्टमेंट है, हर जगह से फ्रेश वैकेंसी रिलीज की जाएगी फॉर आईटीआई, डिप्लोमा और डिग्री जो स्टूडेंट के लिए। लेकिन अभी जो वैकेंसी निकाली गई है वो सिर्फ आईटीआई स्टूडेंट के लिए निकाली गई है। That is massive opportunity. काफ़ी सारे कैंडिडेट ने, काफ़ी सारे नहीं, एक दो कैंडिडेट ने कमेंट कर रहे थे कि निजीकरण हो गया, भर्ती नहीं आएगी, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, वो गलत सोच है आपकी। मेन पावर बयालीस फैक्ट्री में तब्दील हो चुका है, तो जाहिर सी बात है जो मेन पावर की काफ़ी ज़्यादा कमी है Ordnance Factory में, वैकेंसी निकलेगी, भले ही वैकेंसी एफटीसी की बेस पे अभी निकलेगी। जैसा कि मैंने इस वीडियो में भी बताया कि जो वैकेंसी होगी पहले एफटीसी की बेस पे ही निकाली जाएगी। चलिए गए इस न्यू नोटिफिकेशन की ओर चलते हैं। सो गाइज ये है आपका official website Ordnance Factory Khamaria. ये बहुत अच्छी डिपार्टमेंट है। पहले मैं बता दूं कि ये फैक्ट्री, क्योंकि Ordnance Factory की बहुत सारी फैक्ट्रियां हैं, अलग अलग जगह पे एमुनेशन डिपार्टमेंट है, और सबसे पहले किस डिपार्टमेंट में आता है ये जानना बहुत ज़रूरी है आप सभी कैंडिडेट के लिए। देखिए इस Ordnance Factory को 42 डीपी, 42 फैक्ट्री में तब्दील हुआ था, यानी कि सेवन डीपीएस में। और ये जो डीपीएस अंदर अंदर में आता है, जो Ordnance Factory आपका खमरिया है वो आपका आता है एमुनेशन डिपार्टमेंट। देख सकते हैं ये आपका आता है एक अलग अलग इसके यूनिट है, और जो म्यूसन जो आपका डिपार्टमेंट है एमुनेशन इंडिया लिमिटेड में, इसके अंडर में कार्य करती है Ordnance Factory Khamaria. अब इसमें क्या काम होता है, तो इसमें गो बम और बारूद बनाए जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, यानी कि जो आपको काम मिलेगा ये बहुत ही ज़्यादा रिस्की वर्क होता है, और इसमें बम और बारूद बनाए जाते हैं सबके, जो आपका Indian navy, Indian air force और जो आपका है इंडियन आर्मी में काम किया जाता है। तो ये सारे साइज़ हैं, लेंथम है एल्युमिनियम की, जो तो एमुनेशन डिपार्टमेंट में क्या क्या आपको काम करना पड़ता है, वॉल्यूम कितना होता है, इसके गोला जो गोला होता है, बारूद होता है, उसमें गोले में बारूद भरा जाता है, उसकी डेंसिटी वगैरह कितना वजन है, सब में अलग अलग इसमें बताई जाई है। यानी कि जो आपको काम करना होगा बम बनाने का काम होगा भाई सब। तो यही सब समझ लो, ये सब डिपार्टमेंट में काम करना होगा, और यही है आपका Ordnance Factory Khamaria. अब चलिए वापस चलते हैं नोटिफिकेशन की ओर। मैं पहले भी बता देता हूं कि जो भी वैकेंसी आती है उसकी डिटेल में कंपनी बता देता हूं ताकि समझ आ जाए आपको। होपफुली गाइस, अगर Ordnance Factory की इस back to back upcoming update के बारे में इसी तरह जाना है तो वीडियोस को लाइक ज़रूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और अच्छा लगा आपको क्योंकि कल मैंने जैसे ही अपलोड की अपकमिंग की और आज फाइनली रिक्रूटमेंट आई है, तो वीडियोस को लाइक करके thanks ज़रूर करें। चलिए देखते हैं नोटिफिकेशन में। तो ये एक शॉर्ट नोटिफिकेशन है, अभी हाल फिलहाल आपकी शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी की गई है आयुध निर्माणी खमरिया, और ये जो है गाइस एमुनेशंस इंडिया लिमिटेड की एक इकाई है, उसका उद्यम है और ये जबलपुर मध्य प्रदेश में स्थित है। ये वैकेंसी जो रिलीज़ की गई है ये एक स्टार्टिंग वैकेंसी है, यही मत मानना कि इसके बाद नहीं आएगी, लगातार आपको भर्तियां देखने को मिलेगी वन बैक टू बैक, चाहे दिसंबर हो, जनवरी, फरवरी, फरवरी तक लास्ट रखो कि किसी न किसी जो बम्पर रिक्रूटमेंट की बात मैंने की है वो बहुत जल्द आपको निकलने वाली है। फिर भी इसमें जो वैकेंसी आई है टोटल 119 पोस्ट पर रिक्रूटमेंट निकाली गई गाइस। यहाँ पर आप देख सकते हैं आयुध निर्माणी खमरिया में अनुबंध के आधार पर, अब ये बात को समझने वाली बात है, ध्यान से समझना। ये जो वैकेंसी है अनुबंध के आधार पर होगी, पहले आपकी एक साल की होगी, उसके बाद जैसे अधिकतम चार वर्ष तक बढ़ाया जा सकता है। अपकमिंग रिक्रूटमेंट के बारे में मैंने भी यही आपको बताई थी कि एफटीसी की भर्ती होगी और मैक्सिमम चार साल की होगी एंड पाँच साल की, तो वही सेम टू सेम प्रोसेस आपका यहाँ पर भी वैकेंसी रिलीज़ की गई है। क्योंकि गई जो भी वैकेंसी आएगी पिछले दो साल में तो जो भी होगी वो आपका एफटीसी के बेस पे होगी, लेकिन कभी मत समझना कि एफटीसी के बाद हमको निकाल दिया जाएगा या फिर सर्टिफिकेट देकर ऐसा कुछ होता है, तो ऐसा कुछ नहीं होता। Ordnance Factory हो गया या फिर H A L Hindustan Aeronautics Limited हो गया, डीआरडीओ, इस तरह से जब भी कॉन्ट्रैक्ट को हायर करता है स्टूडेंट को तो सबसे पहले उसको रखा जाता है। बहुत बड़ी डिपार्टमेंट होती है इसकी एक कॉन्ट्रैक्ट वर्कर के लिए, तो उसको कभी निकाला नहीं जाएगा यार, उसको सिखाता है। चार साल तक आपकी कंपनी ध्यान दे रही है, आप कंपनी में ज्वाइन कर सको, आपके पास कितना एक्सपीरियंस होगा वर्क करने का, सो जाहिर सी बात है आपको ही रखेगी। हाँ, आपका टेन्योर बढ़ा दिया जाता है, पहले चार साल रखा जाता है, उसके बाद कई सारी प्रोसेस होती है रिक्रूटमेंट की अलग-अलग जगह से, तो इसी तरह से आपका टेन्योर बढ़ता जाता है। तो ज़िंदगी में कभी मत सोना, एक बार जाओ तो कभी भी निकलोगे नहीं, ये चीज़ फोकस कर लेना आप, ओके। हाँ, हालांकि अभी भी आपकी परमानेंट नहीं लगेगी बट सरकारी नौकरी होगी, यही बात है। Ordnance Factory में सैलरीज वगैरह में कहीं पर भी आपको डिफरेंसेस देखने को नहीं मिलेगी, जो परमानेंट एम्प्लॉय को मिलती है सेम सैलरी आपको भी मिलेगी। कुछ नहीं, जो आपकी जो कुछ एक्स्ट्रा यहाँ पर एक्टिविटीज़ वालों को मिलती है, पक्स मिलता है, वो आपको कुछ नहीं दिया जाएगा, but T A D H R A सब प्रोवाइड करती है। आप देखो इसमें से अप्लाई कौन कर सकता है, आप जो देख सकते हैं आधार जो आपका डी बी डब्ल्यू है, ये डी बी डब्ल्यू होता है गाइस, ये खुद होता है डेंजर बिल्डिंग वर्कर के लिए। ये बहुत हाईली रिस्की जॉब होती है। होपफुली गोलू गोला बारूद बनाना, आप समझ सकते हो कितनी रिस्की वाली जॉब है। तो इसी में आपको रखा जाएगा हो। और समझ रहे हो जब जो गोला बारूद बनाना जान चुका है Ordnance Factory में, उसको निकालेगा यार, क्या पता बाहर बना के कहीं ब्लास्ट ना कर दे। तो ऐसा कुछ नहीं है जॉब पार्ट, बट आपको कभी नहीं निकालेगी, इतना कंफर्म है। ओके, अब चलिए उसके बाद में पोस्ट में बात करते हैं। इसकी जो डी डी, डी बी डब्ल्यू में आपकी पोस्टिंग होगी, सैलरी बात की गई है उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये और डी ए वगैरह कई सारी पक्स मिला के लगभग लगभग सत्ताईस से अट्ठाईस हज़ार रुपये जो पर मंथ आपके स्टार्टिंग सैलरी इसमें बन जाएगी। अब ट्रेड देखो यार, क्योंकि ये जो अभी फिलहाल में अभी वैकेंसी रिलीज़ की गई है वो आपका ट्रेड निकाली गई है ए ओ सी पी ट्रेड से एन सी वी टी के भूतपूर्व प्रशिक्षणित अप्रेंटिसशिप, जिनके पास आयुध निर्माणियों में सैन्य आयुध व विस्फोटक के उत्पादन में रख रखाव का प्रशिक्षण अनुभव है एवं तत्काल आयुध निर्माणी बोर्ड की आयुध निर्माणीय से ए ओ सी पी ट्रेड के भूतपूर्व प्रशिक्षित ट्रेड से अप्रेंटिसशिप। अब यहाँ पर जो ट्रेड अप्लाई कर सकता है वो है ए ओ सी पी, यानी कि ए ओ सी पी के ट्रेड एक इसका नाम ज़्यादा आपने सुना नहीं होगा, रेयर केस में कोई करता है ये, और आपका अप्रेंटिसशिप ज़रूरी है भैया। तो एक चीज़ यहाँ पर पता चली कि आने वाली जो भी वैकेंसीज होगी वो आपका Ordnance Factory से जो अप्रेंटिसशिप किया हुआ होगा वो अप्लाई कर सकता है। अब ये चीज़ नहीं है कि आपका जैसे फिटर हो गया, इलेक्ट्रिशियन हो गया, टर्नर हो गया, मशीनिस्ट हो गया, क्या सबका Ordnance Factory से अप्रेंटिसशिप किया हुआ होना चाहिए? तो जी नहीं गाइस, सभी कैंडिडेट के लिए फ्रेशर वैकेंसी निकलेगी, टेंशन मत लेना। बट कोई अप्रेंटिसशिप कर रखा है तो उसको पाँच मार्क्स की इंक्रीजमेंट देखने को मिलेगी। पहले क्या था कि 2012 से पहले जो भी Ordnance Factory में अप्रेंटिसशिप करता था उसको डायरेक्टली बैच टू बैच में सरकारी नौकरी परमानेंट कर दी जाती थी। सेम रेलवे में भी होता था, बट अभी ये चीज़ें जो है नियम को ख़त्म कर दिया गया है। अब आपको पाँच मार्क्स एक्स्ट्रा मिलती है अगर आपने Ordnance Factory में अप्रेंटिसशिप किया हुआ हो तो। लेकिन यहाँ पर ये वो सीपी जो ट्रेड है गाइस, उसको डायरेक्टली यहाँ पर जॉब देने की बात की गई है। जिनके पास सैन्य हो, अप्रेंटिस किया हुआ हो Ordnance Factory में, उनको यहाँ पर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के तौर पे नौकरी लगेगी। पोस्ट देख लो, जनरल के लिए 23 है, ओबीसी के लिए 11 है, एसएससी के लिए, एससी के लिए इसमें 26 है, एसटी के लिए उनचालीस है और ईडब्ल्यूएस के लिए आपका 20 है और जो ईडब्ल्यू जो आपका जैसे कि एक्स सर्विसमैन है उसका 20 है। टोटल 119 पोस्ट पर रिक्रूटमेंट रिलीज़ की गई है। घबराना नहीं है, तैयारी मैंने पहले भी बोल चुका हूं कि शुरू कर दो, क्योंकि तैयार नौकरी निकलना शुरू हो चुकी है Ordnance Factory में और अब निकलती ही रहेगी one by one. Okay guys, इसकी एज वगैरह देख लो, एज 18 साल से लेकर 35 साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। 20 अक्टूबर 2023 को एज आपको काउंट की जाएगी और जिनमें से रिलैक्सेशन सभी कैंडिडेट को मिलेगी, एस टी एस सी वालों को फाइव एंड ओबीसी वालों को थ्री इयर्स का। इसकी जो फॉर्म करने की, जो ऑनलाइन फॉर्म की लास्ट डेट है, ऑनलाइन फॉर्म नहीं ये offline फॉर्म होगा, बाय पोस्ट द्वारा आपको सेंड करनी होगी। 20 अक्टूबर तक ही लास्ट डेट रखी गई है। कई जिसकी अभी भी offline from कैसे भरनी है और कई सारी डाउट हैं या फिर offline from निकल ली है तो इसको अभी official notification पब्लिश नहीं की गई है। मैं भी कल तक या फिर परसों, क्योंकि वैसे भी आज छुट्टी था, तो कल तक या फिर परसों इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे पब्लिश कर दी जाएगी। जैसे ही पब्लिश होती है हम आपको अपडेट लेकर आ जाएंगे कि क्या इसमें सिलेक्शन प्रोसेस कैसा रहने वाला है, क्योंकि इसमें थोड़ा सा डाउट हो रही है। उसके बाद इसमें क्या होगा कि कैसे आपको फॉर्म फिल करनी है। ओके गाइस, तो होपफुली कैसी लगी अपडेट ज़रूर बताइएगा, क्योंकि बहुत अच्छी खुशखबरी अब निकलनी शुरू हो चुकी है, तो तैयारी शुरू कर दो जितने भी ITI diploma student हैं, समझ रहे हो, यही ग्रीन सिग्नल है Ordnance Factory की तरफ से। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।